नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस class me एक story पढ़ाएंगे जिसका नाम है Mahanta ke beej। हाँ दोस्तों, कोई भी व्यक्ति जो है महान बनता है स्टार्टिंग से ही, शुरू से ही। ऐसा नहीं है कि कोई अचानक से महान बन जाता है, उसकी एक स्टार्टिंग होती है, उसी से रिलेटेड यह कहानी है Mahanta ke beej। दोस्तों इस story में मैं आपको एक एक वर्ड को खूब आराम से प्रोनाउंस करके मैं बताऊंगा किस तरीका से कौन से मात्रा को पढ़ा जाता है। दोस्तों मुझे पता है कि आपने हिंदी पढ़ने के लिए इस वीडियो को क्लिक किया है, तो आपको मैं पढ़ना जरूर सिखाऊंगा। तो आइए यहाँ से एक एक शब्दों को खूब आराम से पढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा है दोस्तों यूनान, यूनान। देखिए य में बड़ी ऊ की मात्रा है, बड़ी ऊ की मात्रा है तो यू पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? यू। यूनान। द में ए की मात्रा है, देख रहे हैं ना, देश, देश, तालव्य श को ऐसे श पढ़ते हैं, ठीक ना। तो देश, यूनान देश के एक गांव, क्या पढ़ेंगे दोस्तों इसको? गांव। गा के ऊपर देख रहे हैं चंद्र बिंदु है, कहीं कहीं आपको गा के ऊपर बिंदी ही केवल दिख जाएगा। तो चंद्र बिंदु दिखे या बिंदी दिखे, इसका उच्चारण नाक से होगा। गांव कैसे होगा? गांव, गांव नहीं गांव, ठीक है। का लड़का जंगल, जंगल में लकड़ियां, लकड़ियां, देखिए लकड़ियां, बकरियां, तालियां, रोटियां, या देखिए बाद में लास्ट में, अक्षरों के लास्ट में नाक से उच्चारण हो रहा है या, ठीक ना। तो ये अधिकांश आपको बहुवचन वाले शब्दों में मिलेगा, जैसे एक से ज्यादा का बोध हो, ठीक ना। तो हम लोग एक एक चीज को समझते हुए आगे बढ़ेंगे, केवल पढ़ना नहीं है, सीखना भी है, ठीक ना। कह रहा है कि यूनान देश के एक गांव का लड़का जंगल में लकड़ियां, लकड़ियां, जंगल में लकड़ियां काट के शाम, क्या शाम को पास वाले शहर के बाजार, क्या पढ़ेंगे? बाजार में बेच कर, बेच कर अपना गुजारा, गुजारा करता था। कह रहा है कि यूनान देश के एक गांव का लड़का जंगल में लकड़ियां काट कर शाम को पास के जो शहर थे, नज़दीक के जो शहर थे, उस शहर के बाजार में बेचकर अपना गुजारा करता था, ठीक है।
यहाँ से देखिए दोस्तों कह रहा है कि एक दिन एक विद्वान, क्या पढ़ेंगे, विद्वान व्यक्ति, एक दिन एक विद्वान व्यक्ति बाजार, बाजार से जा रहा था। एक दिन एक विद्वान व्यक्ति बाजार से जा रहा था। उसने, उसने देखा कि, देखिए क में छोटी की मात्रा लगा है तो आराम से पढ़ेंगे कि उस बालक, बालक का गट्ठर, क्या पढ़ेंगे दोस्तों, गट्ठर। देखिए ग आधा ट है फिर पूरा ठ है, तो ट ठ संयुक्त है, तो इस प्रकार से इसका उच्चारण हो रहा है कि ट का उच्चारण हो रहा है लेकिन काफी तेजी से हो रहा है, तो इसको पढ़ेंगे गट्ठर, ठीक है। बहुत, बहुत ही कलात्मक, कलात्मक, क्या पढ़ेंगे, कलात्मक रूप से बंधा हुआ है। उस बालक का गट्ठर बहुत ही कलात्मक रूप से, यानी बहुत ही सुंदर तरीका से, अच्छे तरीका से, पूरे तरीका से बंधा हुआ है, सिस्टम में बंधा हुआ था, ठीक ना। उसने उस लड़के से पूछा, कौन पूछा, जो व्यक्ति बाजार से जा रहा था वह उस लड़के से पूछा, क्या पूछा, क्या यह गट्ठर, गट्ठर तुमने बांधा है, क्या यह गट्ठर तुमने बांधा है, क्या यह गट्ठर तुमने बांधा है। लड़के ने जवाब दिया, लड़के ने जवाब दिया, क्या दिया, जी हाँ, मैं दिन भर लकड़ी काटता हूँ, मैं दिन भर लकड़ी काटता हूँ, स्वयं गट्ठर बांधता हूँ और स्वयं गट्ठर बांधता हूँ और रोज शाम को गट्ठर बाजार में बेचता हूँ, और रोज शाम को जो गट्ठर है बाजार में बेचता हूँ ले जाकर। वह लड़का उस व्यक्ति से कहा, कह रहा कि उस व्यक्ति, देखिए एक वर्ड जो है हम लोग अभी तक पढ़ रहे हैं व्यक्ति, आधा वह है यह है, फिर आधा क और त संयुक्त है, लेकिन छोटी की मात्रा दोनों को मिलाकर लगा है। बोलकर आप देखिए दोस्तों व्यक्ति, व्यक्ति, ठीक ना। तो उस व्यक्ति ने कहा कि क्या तुम इसे खोलकर इसी प्रकार दोबारा बांध सकते हो, क्या तुम इसे खोलकर इसी प्रकार दोबारा बांध सकते हो।
जी हाँ, यह देखिए, इतना कहते हुए लड़के ने गट्ठर खोला तथा बड़े ही सुंदर तरीके से पुनः उसे बांध दिया तथा बड़े ही सुंदर तरीका से पुनः उसे बांध दिया। यह कार्य वह बड़े ध्यान लगन, देखिए लग्न कहीं कहीं लिखा रहता है तो वो लग्न मुहूर्त अलग होता है। यह ध्यान लगन और फुर्ती, क्या पढ़ेंगे दोस्तों, फुर्ती के साथ कर रहा था। वह लड़का जैसे ही इस बात को सुना कि क्या तुम इसे दोबारा से खोलकर बांध सकते हो, तुरंत ही उसे खोल दिया और इतना लगन से फुर्ती से फिर से उसे बांधना शुरू कर दिया। लड़के की एकाग्रता, क्या पढ़ेंगे दोस्तों, एकाग्रता, लगन तथा कलात्मक कलात्मक रीति से काम करने का तरीका देख उस व्यक्ति ने कहा, क्या तुम मेरे साथ चलोगे, क्या तुम मेरे साथ चलोगे, मैं तुम्हें शिक्षा दिलाऊंगा और तुम्हारा सारा व्यय वहन करूंगा। वह व्यक्ति उस लड़का से कहा कि क्या तुम मेरे साथ चलोगे, मैं तुम्हें शिक्षा दिलाऊंगा, मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा, जितने भी खर्च आएंगे सब मैं दूंगा। और क्या होता है उसके बाद, बालक ने सोच विचार कर अपनी स्वीकृति, क्या पढ़ेंगे दोस्तों, स्वी, देखिए स्वी, स और व संयुक्त है, इसमें बड़ी ई को हम लोग तेजी में पढ़ रहे हैं, स्वी क्री, देखिए क्री ती, स्वीकृति, क्या पढ़ेंगे इसको, स्वीकृति दे दी। वह लड़का स्वीकृति दे दी और उसके साथ चला गया, और उसके साथ भी वह लड़का चला गया। उस व्यक्ति ने बालक के रहने और उसकी शिक्षा का, अलग होगा दोस्तों, साथ में सट गया है, शिक्षा का प्रबंध किया। वह व्यक्ति उस बालक के रहने का, खाने का, शिक्षा का, सबका प्रबंध किया। हाँ दोस्तों, वह स्वयं भी उसे पढ़ाता था, वह व्यक्ति स्वयं ही उसे पढ़ाता था। आप सोच सकते हैं कि वह व्यक्ति कितना जेंटलमैन था, कितना अच्छा आदमी था, नेक इंसान था।
थोड़े ही समय में उस बालक ने अपनी लगन तथा कुशाग्र वृद्धि के बल पर उच्च शिक्षा आत्मसात कर ली, मतलब कि प्राप्त कर ली। बहुत ही जल्दी वह लड़का अपने बुद्धि से, कुशाग्रता से उच्च शिक्षा प्राप्त कर लिया। बड़ा होने पर यही बालक यूनान के महान दार्शनिक, हाँ दोस्तों यूनान के महान दार्शनिक पाइथागोरस, आप पाइथागोरस परिमेय पढ़े होंगे, वही व्यक्ति की ये कहानी है जो कि यूनान की है, एक दार्शनिक है। तो पाइथागोरस के नाम से प्रसिद्ध, प्रसिद्ध हुआ, प्रसिद्ध हुआ। कौन सा? वही लड़का जो लकड़ी बेचकर गुजारा करता था। एक दिन ऐसा आया कि वह एक बहुत बड़ा विद्वान, बहुत बड़े दार्शनिक और बहुत बड़े गणितज्ञ हुआ। यहाँ पे देखिए दोस्तों, कह रहा है कि वह भला आदमी जिसने बालक की भीतर पड़ी Mahanta ke beej को पहचान कर उसे पल्लवित, क्या पढ़ेंगे दोस्तों, पल्लवित किया, वह था, वह था यूनान का विख्यात, विख्यात तत्वज्ञानी डेमोक्रिटस। इसको पढ़ेंगे दोस्तों डेमोक्रिटस। अब अभी हम लोग जितना पढ़े इसमें देखिए कैसा कैसा वर्ड मिला। यहाँ पे देखिए लिखा पल्लवित, क्या पल्लवित, ल ल संयुक्त है तो ल पे जोर लगेगा, ठीक है, पल्लवित। यहाँ पे तत्व क्या लिखा है दोस्तों, तत्व लिखा है। यहाँ पे देखिए डेमोक्रिटस, डेमोक्रिटस लिखा है, विख्यात भी आप पढ़े हैं। इस कहानी से हम सीख ले सकते हैं कि हमें छोटे-छोटे कार्य भी लगन एवं ईमानदारी से करने चाहिए। हम जो भी कार्य कर रहे हैं उसको बहुत ही लगन और ईमानदारी से करनी चाहिए। उसी में Mahanta ke beej छिपे होते हैं, उसी में Mahanta ke beej छिपे होते हैं। कोई नहीं जानता है कि उस काम के बदौलत आप कब किस मुकाम पे चढ़ जाएंगे। हाँ दोस्तों, आप कुछ भी करते हैं, किसी भी क्षेत्र में काम करते हैं, आप पूरे ईमानदारी, लगन, स्फूर्ति और मेहनत के साथ कीजिए। दोस्तों यह स्टोरी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हाँ दोस्तों यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर बजा दीजिएगा, क्योंकि यदि आप बेल आइकन बजाते हैं तो आपको समय-समय से वीडियो मिलते रहेगा। चलिए दोस्तों आज की class यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले class में। जय हिंद।